दोस्तों अगर आप एयरटेल, जियो, vi किसी भी कंपनी की सिम यूज करते हैं और आपकी सिम में आपको इंटरनेट की स्पीड काफ़ी स्लो मिलती है या फिर आप गेम वगैरह खेलते हैं उस टाइम पर आपको पिंग की प्रॉब्लम आती है, आपको इंटरनेट की स्पीड काफ़ी स्लो मिलती है, तो आज का वीडियो सिर्फ आपके लिए है। क्योंकि आज के वीडियो में आप लोगों को 2024 की एक लेटेस्ट apn setting यहाँ पे प्रोवाइड करने वाला हूँ। ये apn setting एक all in one APN setting होने वाली है, यानी कि आप जियो की सिम यूज करते हो, वोडाफोन vi की सिम यूज करते हो या फिर आप एयरटेल की सिम यूज करते हो, सभी कंपनी की सिम पे apn setting यहाँ पे वर्क करेगी। और आपकी जो स्लो इंटरनेट की स्पीड की प्रॉब्लम है या फिर गेम खेलते टाइम आपको स्लो इंटरनेट मिलता है जिसकी वजह से आपको पिंग की प्रॉब्लम रहती है, तो वो प्रॉब्लम आपके यहाँ पे 100% सोल्व हो जाएगी। तो आज के वीडियो में उसी apn setting के बारे में डिटेल से जानेंगे, कौन सी apn setting है, किस तरह से आपको क्रिएट करना है और किस तरह से अपने इंटरनेट की स्पीड को यहाँ पे बूस्ट करना है, इसकी पूरी डिटेल आज के वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ। अगर आप भी इस apn setting के बारे में डिटेल से जानना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से लेकर आखिर तक पूरा जरूर देखिएगा। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि इन फ्यूचर में आप लोगों के लिए जो भी वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अगर आप एयरटेल, vi या फिर जियो की सिम यूज करते हैं और आपको इंटरनेट की स्पीड काफ़ी स्लो मिलती है और आप इसको बूस्ट करना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो में जो apn setting मैं आपको बताने वाला हूँ उससे आपको अपने फ़ोन में अप्लाई करना है। 100% आपको यहाँ पे रिजल्ट देखने को मिलेगा और आपकी इंटरनेट की स्पीड यहाँ पे काफ़ी फास्ट हो जाएगी। तो इस apn setting को अपने फ़ोन में अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में चले जाना है। फ़ोन की सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको सिम कार्ड एंड नेटवर्क के नाम से एक ऑप्शन मिलता है, फिर मोबाइल नेटवर्क के नाम से ऑप्शन मिल सकता है, उसमें आपको चले जाना है। इसमें जाने के बाद आपकी सिम 1 और सिम 2 दोनों आपको यहाँ पे इस तरह से देखने को मिलती है। अब आप जिस सिम से इंटरनेट चलाते हैं वो अगर सिम 1 में है तो सिम 1 को यहाँ से ओपन कीजिए और अगर सिम 2 से आप नेट चलाते हैं तो आप यहाँ पे सिम 2 को ओपन कर लीजिए। तो मेरे मोबाइल में मैं जियो की सिम से नेट चलाता हूँ, मेरी जियो की सिम सिम 2 में डली हुई है तो मैं सिम 2 को ओपन करूँगा। सिम 2 को ओपन करने के बाद यहाँ पर नीचे की साइड आपको एक ऑप्शन मिलता है एक्सेस पॉइंट नेम का, आपको इस पर टैप करना है। अब इस ऑप्शन में जब आप आएंगे तो यहाँ पर आपको अगर जियो की सिम यूज करते हैं तो आपको एक ही apn यहाँ पे देखने को मिलेगा। एयरटेल में आपको दो डिफॉल्ट apn देखने को मिलते हैं। तो इस तरह से आपको जो डिफॉल्ट वाले कंपनी की तरफ से apn आते हैं वो आपको देखने को मिलते हैं। लेकिन हमें यहाँ पर एक नया apn create करना है तो उसके लिए नीचे आपको दो बटन मिलते हैं, रीसेट और New apn का। तो आपको यहाँ पे New apn पर टैप करना है। जैसे आप New apn पर टैप करते हैं तो यहाँ पर आपके सामने एक फॉर्म आ जाता है। अब जो डिटेल मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ उस डिटेल को आपको इसी तरह से यहाँ पे फॉलो करना है और इसी तरह से आपको एंटर कर देना है, तभी आपकी apn setting यहाँ पे वर्क करेगी। तो इस apn को मैं पहले से यूज करता हूँ, मैंने पहले से यहाँ पे क्रिएट किया हुआ है, तो मैं आपको उसी को ओपन करके दिखा देता हूँ कि इस फॉर्म में आपको क्या क्या यहाँ पे एंटर करना है। तो चलिए मैं यहाँ से बैक ले लेता हूँ। अब चलिए ये देख सकते हैं मैंने पहले से एक apn यहाँ पे क्रिएट करके रखा हुआ, तो मैं इसी को ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। तो जब आपका सामने फॉर्म ओपन हो जाता है तो उसमें सबसे पहला ऑप्शन आपको मिलता है यहाँ पे नेम का। तो नेम में आपको क्या टाइप करना है उसको ध्यान से देख लीजिए। आप यहाँ पे टाइप करना है speed bot octa N9। Speed bot में आपको S capital रखना है, बोट का B capital रखना है, इसके बाद आपको स्पेस देना है, इसके बाद ओक्टा का O capital रहेगा, N capital रहेगा और 9 रहेगा। तो नेम में आपको इतना टाइप कर देना है, स्पीड बोट ओक्टा N9। इसके बाद इसको ओके कर दीजिए। इसके बाद में यहाँ पर आपको apn पे जाना है। apn पे जाने के बाद यहाँ पर आपको स्मॉल लेटर में टाइप करना है SB5G net। यहाँ पर आप देख सकते हैं सब कुछ स्मॉल लेटर में SB5G net, और इसको भी आपको यहाँ से ओके कर देना है। इसके बाद प्रॉक्सी पोर्ट में आपको कुछ नहीं करना, आपको यूजर नेम पे आना है और यूजर नेम में आपको टाइप करना है स्पीड बोट @, @ के बाद अगर आप जियो की सिम यूज करते हैं तो आपको जियो लिखना है, vi use करते हैं तो vi लिखना है, airtel use करते हैं तो आप airtel लिख दीजिए। तो आपकी उसी के अकॉर्डिंग ये सेटिंग यहाँ पे बन जाएगी। तो अब इसमें आप देख सकते हैं कि स्पीड बोट में आपको S capital रखना है, बोट का B capital रखना है और @ के बाद आपको यहाँ पे अपनी कंपनी का नेम देना है। इसके बाद इसको भी ओके कर दीजिए। इसके बाद आपको पासवर्ड में कुछ नहीं करना है, सर्वर पे आएंगे। सर्वर में आने के बाद यहाँ पर आपको स्मॉल लेटर में www.google.com यानी कि गूगल के सर्वर को हम यहाँ पे यूज करने वाले हैं। इसके बाद में यहाँ से इसको ओके करेंगे। अब बाकी के जो ऑप्शन है इसको आपको एजिटेट ब्लैंक रहने देना है, जो इस पर सेट है उसी को रहने देना है। आपको जाना है यहाँ पे ऑथेंटिकेशन टाइप में। ऑथेंटिकेशन टाइप में आने के बाद आपको यहाँ पे PAP यानी कि सेकंड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। apn type में आपको कुछ नहीं करना है, जब आप इसको सेव करेंगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पे सेव हो जाएगा। इसके बाद में यहाँ पे आपको apn protocol में आना और लास्ट वाले को सिलेक्ट करना है IPv4/IPv6। इसके बाद आपको apn roaming protocol में आना है, इसमें भी आपको इसी को सिलेक्ट कर लेना है। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग हमारे इस apn की होने वाली है वो हमारी बैरियर की सेटिंग। तो आपको बैरियर को ओपन करना है। जब फर्स्ट टाइम आप बैरियर को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपका सिलेक्ट होगा अनस्पेसिफाइड पे, तो यहाँ से आपको अनटिक कर देना है। इसके बाद में जितने भी बैरियर आपको देखने को मिलते हैं इन सबको आपको ऐसे सिलेक्ट कर लेना, सिर्फ लास्ट के दो बैरियर आपको सिलेक्ट नहीं करना है, IS95B और IS95A। ये लास्ट वाले दोनों बैरियर आपको सिलेक्ट नहीं करना, बाकी सभी बैरियर आपको सिलेक्ट करना और यहाँ से इसको ओके कर देना है। अब अगर आपका फ़ोन थोड़ा ओल्ड है और इतने बैरियर आपको सिलेक्ट नहीं हो रहे हैं तो उस कंडीशन में आप क्या करेंगे, आप यहाँ पे सिर्फ इस वाले को सिलेक्ट करेंगे LT वाले को, और अगर पूरे बैरियर सिलेक्ट हो रहे हैं तो इन सबको कर लीजिएगा, लास्ट के दो छोड़ दीजिएगा। इसके बाद ओके कर दीजिए। लीजिए आपकी apn setting यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद में यहाँ से आपको मोर वाले ऑप्शन पे जाना है, आपके फ़ोन में 3 डॉट भी हो सकता है। इसके बाद यहाँ से इस apn को आपको सेव कर देना है। apn save होने के बाद यहाँ पर आपको इस वाले apn को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे आप इस apn को सिलेक्ट करेंगे तो एक सेकंड के लिए आपका डाटा यहाँ पे ऑफ हो जाएगा और फिर से आपका एनेबल हो जाएगा और ऊपर आप देख सकते हैं 4G लिखा हुआ आ चुका है। अब इसके बाद यहाँ पर आप अपने इंटरनेट की स्पीड को चेक करके देख सकते हैं। दोस्तों पहले आपको जो काफ़ी स्लो इंटरनेट स्पीड मिल रही थी वो आपको काफ़ी फास्ट मिलने लगेगी। अगर गेमिंग वगैरह के टाइम पर आपको हाई पिंग की प्रॉब्लम आ रही थी इंटरनेट स्पीड की वजह से, तो वो प्रॉब्लम भी आपके यहाँ पे सॉल्व हो जाएगी। तो अगर आप भी स्लो इंटरनेट की स्पीड से परेशान है तो इस apn को अपने फ़ोन में एक बार अप्लाई करके ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको आज की जानकारी जरूर अच्छी लगी होगी। तो अगर आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो, वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि इन फ्यूचर में आप लोगों के लिए जो भी वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।